आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा हेल्दी खीर। इसे हम Breakfast में खा सकते हैं और जो जो सामान से हम इसे आज बनाकर रेडी करने वाले हैं बहुत ही हेल्दी है। तो इसे आप कभी भी खाइए, कभी मीठा खाने का मन करता है तब भी आप बना सकते हैं। और इसमें ऊपर ही ऊपर आपको दिख रहा होगा कि फॉक्स नट मतलब कि मखाने पड़े हुए हैं। मखाने बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं, शुगर को मेंटेन करते हैं, याददाश्त तेज़ करते हैं और भी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। इस खीर में हम चावल का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करने वाले हैं, लेकिन ये फाइबर से भरपूर है। इसका मतलब कि ये आपके डाइजेशन में भी हेल्प करेगी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, गैस पर एक कढ़ाई रखना है और एक चम्मच यहाँ पर देसी घी डाल देना है। बहुत ज़्यादा घी वगैरह हम इसमें यूज़ नहीं करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर एक चम्मच घी तो जाएगा ही। थोड़ा सा घी खाना बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए। तो एक कप यहाँ पर हमने फुल मखाना लिया है, इसे फॉक्स नट भी कहते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से साफ़ करके घी में डाल दिया है। घी रोस्ट कर लेना है, बढ़िया सा इसमें क्रंच आ जाए तब तक आप इसको रोस्ट करिएगा। रोस्ट किए हुए मखाने वैसे भी बच्चों को देने चाहिए, स्नैक्स के रूप में खाना चाहिए। कभी बाहर जा रहे हैं तब भी आप ले जा सकते हैं। तो यहाँ पर फ़िलहाल तो हम खीर के लिए इसे रोस्ट कर रहे हैं और बढ़िया सा क्रंच आ जाए तब तक आप इसको रोस्ट कर लीजिएगा। मखाने में अच्छा सा क्रंच आया है या नहीं, उसके लिए आप मखाने को एक को हाथ से अच्छे से क्रश करिएगा, आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर ये बिल्कुल से अच्छे से क्रिस्प हो गया है, इसको निकाल लेते हैं अलग से बोल में। अब यहाँ पर कढ़ाई गरम है पहले से ही, तो बस गर्मा गर्म कढ़ाई के अंदर एक चम्मच और घी डाल देंगे और इसे घी में ही बनाइएगा। ज़्यादा घी का यूज़ नहीं कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा घी बहुत अच्छा होता है फ्रेंड्स, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए ज़रूरी है। अब यहाँ पर मेन इंग्रेडिएंट जा रहा है दलिया। दलिया बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ब्रोकन व्हीट जो होता है ना, बस वही है। इसमें बहुत अच्छा फाइबर होता है और हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो इसको हमें क्या करना है, घी में अच्छे से रोस्ट करना है और गैस का फ्लेम बिल्कुल यहाँ पर स्लो रखिएगा। स्लो फ्लेम पर इसे तब तक रोस्ट करना है जब तक कि इसका हल्का सा कलर ना चेंज हो जाए। बल्कि आप इसमें देख रहे होंगे अच्छे से पॉपअप होना स्टार्ट हो गई है। थोड़ा सा कुछ वाइट है, कुछ अभी मतलब नहीं अच्छे से हुए हैं रोस्ट। तो हमें क्या करना है, इसको तब तक रोस्ट करना है जब तक कि इसका हल्का सा कलर ना चेंज हो जाए और जो एक एक दाना है ना बिल्कुल से अच्छे से पॉपअप ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी आधा अधूरा ये भुना हुआ है, इसको अच्छे से हमें भूनना है। तो इसको भूनने में आपको तीन से चार मिनट का टाइम लग सकता है, क्योंकि गैस का फ्लेम यहाँ पर हमें स्लो रखना है। ये बिल्कुल सेहत से भरपूर नाश्ता है। अगर आपको सुस्ती रहती है, कमजोरी रहती है, थकान सी फील होती है, तो ये नाश्ता आप सुबह मॉर्निंग में ज़रूर करिए।
बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा आपको, मतलब इसे अगर आप डेली रूटीन में लेकर आते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दलिया हमारी भुनकर रेडी हो गई है और अच्छे से इसका कलर चेंज हो गया है। सभी दाने बिल्कुल से पॉपअप हो गए हैं, एक एक दाना खिला खिला सा नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर अब हम ऐड कर देंगे दूध। तो ये उबला हुआ पहले से दूध है और इसको ठंडा रूम टेम्परेचर पे था तो वही हमें इसमें डालना है। एक कप दूध डाल के अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे, नहीं तो क्या होता है गांठ बन जाती है ना, ये सब दलिया जो होगा ना इकट्ठा हो जाता है। तो पहले स्पैचुला से हिला दीजिएगा, उसके बाद हम एक्स्ट्रा दूध इसमें ऐड करेंगे। तो दूध की मात्रा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पर चार कप दूध ऐड कर रही हूँ और अच्छे से इसे मिक्स कर रही हूँ। आप चाहें तो दो कप दूध और दो कप पानी में भी बना सकते हैं, लेकिन वो खाने में थोड़ा सा फीका लगेगा। तो यहाँ पर देखिए चार कप दूध डाल के अच्छे से हमने इसको मिक्स किया है और अब हमें इसमें बॉयल लाना है। तो दूध में देखिए अच्छा सा एक बॉयल आ गया है। तो फिर से हमें एक बार अच्छे से मिक्स कर देना है और गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हमें इसे दलिया को पकाना है जब तक कि ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। आज की ये जो खीर है थोड़ी सी स्पेशल होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाली है। इसके लिए यहाँ पर हम डाल देंगे एक दालचीनी का टुकड़ा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक इंच दालचीनी का टुकड़ा है, इसमें बढ़िया सी मिठास होती है और सेहत वाइज भी बहुत अच्छी होती है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। जब कभी कोल्ड होता है उसमें भी इसका सेवन करते हैं। तो यहाँ पर हम इसको डालने से क्या होगा, बढ़िया सा सोंधापन आएगा और हल्की सी मिठास आ जाएगी। तो यहाँ पर दालचीनी का टुकड़ा ज़रूर डालिएगा और दूध को इसी तरीके से हमें पकाना है। दलिया भी अच्छे से पकता रहेगा। तो बीच-बीच में जो काम है आप वो भी कर सकते हैं और इसको बीच-बीच में चलाते जाइएगा। तो यहाँ पर दलिया को पकते हुए फाइव मिनट हो गया है। अब यहाँ पे मिठास के लिए चीनी ऐड कर रही हूँ। वन थर्ड कप ही चीनी ऐड करेंगे। जितना हमने यहाँ पे दलिया लिया था उसी हिसाब से मेजरमेंट कर लीजिएगा। और यहाँ पर अगर जो लोग चीनी खाना पसंद नहीं करते हैं वहाँ पर जो जैगरी पाउडर, जो गुड़ का पाउडर होता है ना, वो भी डाल सकते हैं, या तो आप यहाँ पर मिश्री का पाउडर डाल सकते हैं। जिन्हें और अगर हाँ जिन्हें शुगर की प्रॉब्लम है वो शुगर फ्री जो ड्रॉप्स आते हैं वो भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर बिल्कुल से पक चुका है। उस स्टेज में लास्ट में हम डाल देंगे रोस्ट किए हुए मखाने और फ्लेवर के लिए हाफ स्पून क्रश किया हुआ हरी इलायची का पाउडर। तो यहाँ पर बिल्कुल से ये पक चुकी है। अब इसको पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तभी आपको लास्ट में बस मखाने डालने हैं, अच्छा सा एक बॉयल लाना है और मखानों को ज़्यादा अगर आप पका देंगे ना तो ये बिल्कुल से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो हमें थोड़ा सा इन्हें क्रंची रखना है।
गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे सर्व कर लेते हैं अपना अलग बाउल में। और ये देखिए कितना बढ़िया लग रही है, लग रही है ना थोड़ी सी थिक है, ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ी है ना ही बहुत ज़्यादा पतली है। क्या होगा, जैसे जैसे ठंडी होगी ना थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी, तो इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा मत करिएगा। और इसे अगर आप गर्मियों में खा रहे हैं तो ठंडा करके एंजॉय कर सकते हैं, और अगर आप सर्दियों में खा रहे हैं तो गर्मा गर्म एंजॉय करिए। किसी भी मौसम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, किसी भी एज ग्रुप के लोग इसे एंजॉय कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट नहीं डाले थे, तो ऊपर से गार्निशिंग के लिए कटे हुए पिस्ता से मैं इसे गार्निश कर रही हूँ। और ये हमारी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी खीर बनकर रेडी है। दलिया मखाने की खीर है, सभी को बहुत पसंद आएगी। बच्चों के लिए भी फ़ायदेमंद है, बड़ों के लिए भी फ़ायदेमंद है। तो इसको अगर आप Breakfast में खाते हैं तो आपको दिन भर थकान नहीं होगी और बहुत ही अच्छा फील होगा। तो अगर आपको हर रोज़ ये रहता है Breakfast में क्या बनाएं, तो कभी-कभी आप इसको भी अपनाइए। बहुत ही हेल्दी और फ़ायदेमंद चीज़ है, बच्चों को देना चाहिए, बड़ों को देना चाहिए, बल्कि खुद जो लेडीज़ें वर्किंग हैं और जो हाउस वाइफ हैं उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो आप लोग इसे बनाइए, इंजॉय करिए और जब भी आप इसको बनाइएगा अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब मैं यहाँ पर एक प्यारी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, आज की ये recipe आप सभी को पसंद आई है तो फ्रेंड्स प्लीज़ LIKE ज़रूर करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और जो लोग पहले से जुड़े हुए हैं उनको तहे दिल से शुक्रिया। आप लोग बनाइए, एंजॉय करिए। मिलते हैं एक नई recipe के साथ। Bye bye, take care.